Hey guys, welcome back to my channel. So अभी अभी मैंने जस्ट meenakshi sundareshwar film का ट्रेलर देखा एंड उसी का रिव्यू मैं शेयर करने आई हूँ। सो, अगर अभी तक आपने meenakshi sundareshwar का ट्रेलर नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं एंड नहीं तो इस वीडियो को कंप्लीट होने के बाद आप जाके देख सकते हैं। सो, अगर आप इस वीडियो के साथ सहमत होंगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, ये वीडियो एंड तक देखने के बाद थोड़ा पसंद आ जाए तो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए। तो जल्दी से शुरू करते हैं ये वीडियो। सो meenakshi sundareshwar जो है एक रोमांटिक कॉमेडी नहीं तो लव स्टोरी, जो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप के बारे में एक लव स्टोरी दिखाती है, जो कि एक नए कपल है, जो कि उनकी नई नई शादी हुई है, played by Sanya Malhotra and यहाँ Abhimanyu दसानी जो मेन लीड कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। और ये दोनों मतलब जो Abhimanyu दसानी का जो है यहाँ पे स्टोरी मैं बता रही हूँ, यहाँ पे उनका जॉब जो है बैंगलोर के कॉर्पोरेट जॉब में, कॉर्पोरेट कंपनी में लग गई है और यहाँ पे जो मीनाक्षी है वो यहाँ पे साउथ में मतलब उनके ससुराल में रह गई है। और ये दोनों क्या इस डिस्टेंस के मतलब इस डिस्टेंस को कम कर पाते हैं, नहीं कर पाते, क्या उनका रिलेशनशिप सस्टेन हो पाता है, नहीं हो पाता है इस डिस्टेंस की वजह से, यही है पूरी ओवरऑल स्टोरी। तो आप बात कर लेते कि क्या अच्छा था। तो इसमें इस फिल्म के ट्रेलर में सबसे मुझे अच्छा लगा कि यहाँ पे जो केमिस्ट्री दिखाई गई है ना Abhimanyu दसानी एंड Sanya Malhotra की, वो मुझे बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग लग रही है, बहुत ही न्यू लग रही है। एंड दोनों की एक्टिंग जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है और उनकी फैमिली और जो rom com, जो कॉमेडी, जो क्वर्कीनेस दिखाया गया है वो भी बहुत अच्छा लग रहा है। सिनेमाटोग्राफी एंड जो सेट डिज़ाइनिंग, जो प्रोडक्शन डिज़ाइनिंग, वो भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और अब मैं बता देती हूँ कि डीमेरिट क्या है। भाई इस दो मिनट के ट्रेलर में पूरा का पूरा फिल्म का ट्विस्ट एंड टर्न्स एंड बहुत सारे जो कॉमेडी मतलब वो कॉमिक कॉमिक जो सीन्स है वो सब कुछ दिखाने की कोशिश की है, जो कि वो ना चाहते मतलब नहीं दिखाना ही अच्छा होता, क्योंकि सब कुछ अगर वो लोग समराइज़ करके ट्रेलर में दिखा देंगे तो फिल्म के लिए क्या बचेगा। वही मैंने बोला था मिम्मी में, क्योंकि मिम्मी में भी बहुत ज़्यादा सब कुछ मतलब दिखा दिए थे, लेकिन उसमें फिल्म में जो है और भी बहुत सारे एलिमेंट्स थे जो कि ट्रेलर में नहीं दिखाए। तो सिमिलर यही हो, मतलब मैं भी वही पॉइंट ऑफ व्यू इस फिल्म के लिए रखना चाहती हूँ कि अगर इस फिल्म में कुछ और एक्स्ट्रा हुआ तो ये फिल्म एक अच्छी मतलब फिल्म बन सकती है। अदरवाइज़ अगर सारी यही चीज़ें अगर हम लोग ट्रेलर में देख देख लिए तो फिल्म में देखने का कोई मज़ा मतलब कोई लोगों को इंटरेस्ट ही नहीं बना रहेगा। सब लोग तो बोलेंगे भाई हमने देख लिया है। तो यही मुझे डीमेरिट लगा कि सब कुछ जो ये लोग कवर करने की कोशिश की किए हैं एंड सब कुछ दिखा दिए हैं दो मिनट में, तो it is like a summary of film. So so, अगर आपने देख ली ये ट्रेलर तो आपको कैसी लगी वो comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा और ये वीडियो कैसी लगी वो भी ज़रूर comment सेक्शन में comment कीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।